नमस्कार, स्वागत है आपका satyahindi.com पर। मैं हूं नीलू व्यास और हर शाम 6:30 बजे आपके लिए लेकर आती हूं आज की बड़ी खबर। आज हम बात करते हैं सुप्रीम कोर्ट के कड़े रुख की रेवड़ी कल्चर के ऊपर। और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये जो रेवड़ियां बांटने का जो एक चुनाव में सिलसिला शुरू हो गया है, ये बहुत गंभीर मुद्दा है और ये हमारी आर्थिक व्यवस्था के लिए ये चीज अच्छी नहीं है। और इस रुख से ये पता चलता है कि सुप्रीम कोर्ट कहीं ना कहीं एक बैलेंस की बात करना चाह रहा है कि जो लोग ये कहते हैं कि ये वेलफेयर स्टेट है और गरीबों को इस तरीके के जो सुविधाएं हैं और जो चीजें हम बांटते हैं चुनाव में वो देने में कोई हर्ज नहीं है, तो सुप्रीम कोर्ट इसको इकोनॉमी से कहीं ना कहीं बैलेंस करने की कोशिश कर रहा है। लेकिन जो बड़ा सवाल है कि क्या अब सुप्रीम कोर्ट ही इस रेवड़ी कल्चर को खत्म करेगा? और इसमें एक निकाय बनाने की बात कही गई थी जिसमें कि तमाम जो विपक्षी दल हैं, चुनाव आयोग है और उसमें आरबीआई है और वो लोग हों जो फ्रीबीज देते हैं और जो विरोध करते हैं, उसकी भी बात कही गई थी। तो आज कैसे आज की जो सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी है उसको कैसे देखा जाए? इस समय हमारे साथ देश के जाने माने वकील और जिन्होंने ये PIL file की थी अश्विनी उपाध्याय इस समय हमारे साथ लाइव बातचीत के लिए मौजूद है। अश्विनी जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस समय सत्य हिंदी पर। और जो मेरा पहला सवाल है अश्विनी जी कि आज की जो टिप्पणी है सुप्रीम कोर्ट की उसको कैसे देखा जाए, क्योंकि आपने ही ये PIL file किया था जिसके बाद ये चीज सारी चीजें सामने आई हैं, इसको कैसे देखें आज हम?
धन्यवाद। देखिए, मैंने जब PIL file किया और जब पहली बार सुनवाई पे मैटर आया था, उस समय से सुप्रीम कोर्ट इसको बहुत सीरियसली टेकअप कर रहा है इस मैटर को। और सुप्रीम कोर्ट ने हर बार एक फिक्स डेट दिया। जनरली क्या होता है कि सुनवाई होने के बाद कहते हैं लिस्ट आफ्टर 4 वीक्स या लिस्ट आफ्टर 8 वीक्स, लेकिन ये ऐसा मामला था जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने जब भी सुनवाई किया, लंबी सुनवाई किया और सुनवाई करने के बाद एक फिर फिक्स डेट दे दिया।
जी।
जैसे आज सुनवाई हुई है आज भी, और दोबारा उन्होंने 17 तारीख की फिर डेट दे दिया कि फिर से इसको सुनेंगे। सवाल ये है नीलू जी कि भारत के ऊपर इस समय लगभग 150 लाख करोड़ का कर्जा है। केंद्र और राज्यों का मिला दें तो टोटल 150 लाख करोड़ का कर्जा हो चुका है। आज की डेट में खासतौर पे राज्य सरकारों के पास एम्प्लॉइज का सैलरी देने के लिए पैसा नहीं है, उनका पेंशन देने के लिए पैसा नहीं है, सब कुछ उधार लेके चल रहा है। कोई भी योजना बनाने के लिए उनके पास लॉन्च करने के लिए पैसा नहीं है। आपको जो सड़क दिखाई पड़ती है बनती हुई, ये सड़कें सब BOT basis पे है, यानी आप बनाओ और इसका 50 साल तक टैक्स वसूलो, इस योजना पे चल रही है। आज की डेट में सरकारों ने जो कर्जा ले रखा है, राज्य सरकारों ने, जैसे है उत्तर प्रदेश हो चाहे वो कोई सा XYZ, Uttar Pradesh से लेके आपको मतलब भारत का ऐसा कोई राज्य नहीं है जो कर्जे में नहीं है। अब इतना ही है, कोई 1 लाख करोड़ के कर्जे में है, कोई 2 लाख करोड़ के कर्जे में है, कोई 5 लाख। उत्तर प्रदेश के ऊपर 6.5 लाख करोड़ का कर्जा है।
जी।
पंजाब जैसा छोटा सा राज्य वो भी 3 लाख करोड़ के कर्जे में है, केरल जैसा छोटा सा राज्य वो भी 3 लाख करोड़ के कर्जे में है। ये सिचुएशन हो रखी है।
अभी चलो, अभी तो ठीक है, एक हमारी अच्छी रेपुटेशन है, हमें अमेरिका भी उधार दे देता है, जापान भी उधार दे देता है, वर्ल्ड बैंक भी उधार दे देता है, लेकिन आप इसको समझिए कि ये उधार की एक लिमिट होती है, एक लिमिट के बाद कोई नहीं उधार देगा। जब दुनिया को पता चल जाएगा कि भाई ये भारत केवल कर्ज ही लेता है, कर्ज तो चुकाता है नहीं, ब्याज भी चुकाने कंडीशन में नहीं है। आज के डेट में पाकिस्तान को दुनिया ने पैसा देना क्यों बंद कर दिया, लंका को क्यों देना बंद कर दिया? इसलिए समझ में आ गया भाई ये लंका तो हमारा कर्ज उतारेगा नहीं, कर्ज वापस नहीं करेगा, या पाकिस्तान कर्ज नहीं करेगा। तो जब कर्ज बंद हो गया तो पाकिस्तान बदहाल हो गया, कर्ज बंद हो गया तो लंका बदहाल हो गया।
बिल्कुल।
सेम वही सिचुएशन हमारी ना आ जाए, इसलिए मैंने सुप्रीम कोर्ट से कहा कि इसमें चूंकि पॉलिटिकल पार्टियां इंटरवेन नहीं कर रही हैं, पॉलिटिकल पार्टियां कुछ नहीं कर रही हैं, तो अब सुप्रीम कोर्ट ही है जिसको पॉलिटिक्स से कोई लेना देना नहीं, पॉलिटिकल से एक्टिविटी से कोई लेना देना नहीं, तो सुप्रीम कोर्ट इसको इंटरवेन करे और देश की अर्थव्यवस्था अच्छी बनी रहे। ये ड्यूटी केवल पार्लियामेंट की नहीं है, ये केवल ड्यूटी सरकारों की नहीं है, बल्कि ये ड्यूटी सुप्रीम कोर्ट की भी है, जो हमारा एक प्रोटेक्टर ऑफ फंडामेंटल राइट है। हमारा ये कहना है कि आप सड़क अच्छी बनाओ, बेसिक सुविधाएं आप अच्छी करो, अगर उसके बाद आपके पास पैसा बच रहा है तो आप कलर टीवी भी दो, हम कहते हैं फिर आप मिक्सर जूसर ग्राइंडर दो, मंगलसूत्र भी दो, स्मार्टफोन भी दो, टैब भी दो, जो देना है दो, लेकिन पहले बेसिक रिक्वायरमेंट तो पूरी करिए। एक मैं कड़वी बात कहना चाहूंगा, भारत में ऐसा कौन सा राज्य है जिस राज्य के सरकारी स्कूल में वहां के सरकारी कर्मचारी के बच्चे पढ़ते हैं, गवर्नमेंट एम्प्लॉय के बच्चे पढ़ते हैं? इवन दिल्ली की बात कर लेते हैं, जो अपने आप को बहुत बड़ा मॉडल दिखाते हैं कि हमारा जो हमने शिक्षा को सुधार दिया, हमने हॉस्पिटल को सुधार दिया। दिल्ली में ही जो देश की राजधानी है, आम आदमी पार्टी या जो भी यहाँ पे विधायक हैं आम आदमी पार्टी bjp के, उनके बच्चे गवर्नमेंट स्कूल में क्यों नहीं पढ़ते? सांसदों के, विधायकों के, गवर्नमेंट इंप्लाईज का जो परिवार है वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल में क्यों नहीं इलाज कराता? वो बदहाल है। तो हमने गरीबों के लिए बदहाल स्कूल छोड़ रखा है गवर्नमेंट वाला, बदहाल हमने हॉस्पिटल बना रखा है, उसको सुधारना नहीं है। हाँ, ऊपर क्या करना है,
नहीं, लेकिन जी अश्विनी जी, लेकिन जो भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं और खासकर पार्टीज लाइक आम आदमी पार्टी और जो लोग फ्री की बिजली, फ्री का पानी अनाउंस कर देते हैं, सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा कि it's almost like allurement, कि आप वोटरों को एक तरीके से घूस दे रहे हैं आप फ्री की चीजें देकर कि भाई देखिए मैं आपको फ्री दे रहा हूं, आप इसके बदले में मुझे वोट दीजिए। लेकिन इन पार्टीज का ये कहना है कि इस तरीके का जो फ्री में जो चीजें बांटी जाती हैं उसको देना भी जरूरी है। उनका ये कहना है, जिस तरीके की दलील बार बार आम आदमी पार्टी देती है और उन्होंने तो इसको अपना पूरा एक गवर्नेंस का मॉडल बना लिया है, तो क्या कहेंगे कि भाई एक वेलफेयर स्टेट और एक इकोनॉमी में जो बैलेंस की बात सुप्रीम कोर्ट कह रहा है ये कैसे लाई जाएगी? क्योंकि जो विपक्षी दल है या जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो तो रजामंद नहीं होंगी, उनके लिए तो एक ये वोट बटोरने की एक तकनीक है।
देखिए कहावत है ना, आए थे हरिभजन को ओटन लगे कपास, ऐसा हमारे पूर्वांचल में कहावत है, यानी करने कुछ और का आए थे, करने कुछ और लग गए। जहां तक आपने आम आदमी पार्टी का नाम लिया, आम आदमी पार्टी की स्थापना तो घूसखोरी रोकने के लिए हुई थी, लेकिन कभी आपने सुना नहीं होगा आम आदमी पार्टी के मुखिया को हम ये स्टेप्स लेने जा रहे हैं घूसखोरी रोकने के लिए।
तो घूसखोरी की बात नहीं कर रहे हो, केवल मुफ्तखोरी की बात कर रहे हैं। बड़ी सीधी सी बात है, आप दिल्ली का सरकारी हॉस्पिटल ऐसा बना दो जहां पे आपके एमएलए एमपी के बच्चे और उनका परिवार इलाज कराने लग जाए, हम तो आपको धन्यवाद देंगे। आप दिल्ली का गवर्नमेंट स्कूल ऐसा बना दो कि मनीष सिसोदिया के बच्चे भी वहीं पढ़े, आपके सौरभ भारद्वाज के बच्चे पढ़े, सबके सांसद विधायक के बच्चे वहां पढ़े, मैं आपको धन्यवाद दूंगा। आप दिल्ली का स्कूल सड़क ऐसा बना दो कि लोगों का एक्सीडेंट ना हो, जो गड्ढे में लोग रोज गिर रहे हैं, गाड़ियां एक्सीडेंट हो रही हैं, वो ना हो, मैं आपको बधाई दूंगा। दिल्ली में जो एक बारिश के बाद पानी लग जाता है, वो आज पानी की व्यवस्था अच्छी कर दो, निकासी ठीक कर दो, हम आपको बधाई देंगे। आप मुफ्त में पानी देने के बजाय शुद्ध पानी दो, मैं ये कह रहा हूं। आप मुफ्त में गंदा पानी देके लोगों का स्वास्थ्य खराब करने की बजाय आप वो पैसा बचा लो और वो उसी पैसे से आप लोगों को शुद्ध पानी देना शुरू करो। आप वाटर ट्रीटमेंट प्लांट लगा दो और सीधे नल से ऐसा पानी दे दो कि लोगों को आरओ ना खरीदना पड़े। आपने 50 रुपए का मुफ्त पानी दे दिया, उसके बदले वो गरीब पी पी के उसका स्वास्थ्य खराब हो रहा है, हर महीने उसको जो है कभी डायरिया हो रहा है, कभी ये हो रहा है, कभी वो हो रहा है, गंदे पानी से कितनी बीमारियां होती हैं। तो केजरीवाल जी से मैं ये कह रहा हूं, आप अगर वास्तव में कर रहे हैं बिजली पानी, तो बिजली आप 24/7 दे दीजिए, मैं आपको धन्यवाद दूंगा। पानी आप दे दीजिए, 2 घंटे 3 घंटे दे दीजिए कम से कम। दिल्ली में आप दिल्ली में 1 घंटे पानी नहीं दे पा रहे हैं, 1 घंटे पानी दे रहे हैं, वो भी गंदा पानी दे रहे हैं। तो इसलिए अगर पानी देना है तो आप दो मुफ्त में, और मुफ्त में हमें क्यों देना? EWS को मुफ्त में पानी दे दो, BPL को दे दो। दिल्ली में जहां की प्रति व्यक्ति आय भारत में सबसे ज्यादा है, वहां सबको मुफ्त में क्यों देना? भाई नीलू व्यास को मुफ्त में पानी क्यों मिलना चाहिए? अश्विनी उपाध्याय को मुफ्त में पानी क्यों मिलना चाहिए? हमें मुफ्त में बिजली क्यों मिलना चाहिए? हमारे सुप्रीम अब वकीलों को लुभाने के लिए उन्होंने पूरे दिल्ली के वकीलों को भी मुफ्त में बिजली दिया है 300 यूनिट। अब आप ये बताओ, जो आदमी सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस करता है, जो सुप्रीम कोर्ट में जिसका चैम्बर है, जो एक एक फीस में 10 लाख 15 लाख रुपए ले रहा है, उसको मुफ्त में बिजली चाहिए क्या? कपिल सिब्बल साहब को मुफ्त की बिजली चाहिए? डॉक्टर अभिषेक मनु सिंघवी को मुफ्त की बिजली चाहिए? या जैसे बड़े बड़े दिग्गज हैं, क्या जजों को मुफ्त की बिजली चाहिए? प्रोफेसर को, डॉक्टर को, इंजीनियर को मुफ्त की बिजली चाहिए? 300 यूनिट नहीं चाहिए। तो आप पानी दे नहीं रहे हो, हम जो पानी दे रहे हो गंदा पानी दे रहे हो, लोगों को बीमार कर रहे हो, और कह रहे हम तो मुफ्त में दे रहे, ये गलत।
नहीं, लेकिन जब रेवड़ी कल्चर की आप बात करते हैं अश्विनी जी, तो लोग ये भी कहते हैं कि देखिए आप अभी तो ये आम आदमी पार्टी की आप बात कर रहे थे, लेकिन bjp भी तो फ्री राशन बांट रही है और फ्री का राशन फिर उसको चुनाव में भुनाने की भी कोशिश करती है, तो फिर कहीं ना कहीं लेवल प्लेइंग फील्ड की बात आ जाती है। तो आज ये क्या चीज bjp के ऊपर लागू नहीं होती?
देखिए, हमने अपने PIL में किसी भी पार्टी को ना तो नाम लिया, ना किसी पार्टी का हमने इसमें पक्षकार बनाया किसी पार्टी को। आम आदमी पार्टी की चर्चा केवल इसलिए हो रही है कि चोर के दाढ़ी में तिनका, आम आदमी पार्टी भागी भागी सुप्रीम कोर्ट आई है।
जी।
भारत में 6 राष्ट्रीय मान्यता प्राप्त राष्ट्रीय पार्टियां हैं, उनमें से कोई नहीं आया, कांग्रेस नहीं आया, bjp नहीं आया, सबने सुप्रीम कोर्ट को ऊपर छोड़ रखा, भाई सुप्रीम कोर्ट जो करेगा अच्छा करेगा। इतने सारे रीजनल और पार्टियां हैं, आपकी सपा है, आपकी आरजेडी है, आपकी ममता बनर्जी की टीएमसी है, वो सीपीआई है, सीपीएम है, और भी दल है, बीजेडी है, और तो कोई नहीं आया। एक इकलौती पार्टी आई भारत में, आम आदमी पार्टी। और इसलिए मैं उसकी बात कर रहा हूं कि इनके खाने के दांत अलग, दिखाने के दांत अलग हैं। दिल्ली में ये पहले ऐसा स्कूल बना दें जहां मनीष सिसोदिया का बच्चा पढ़ने लग जाए, जहां राघव चड्ढा का बच्चा पढ़ने लग जाए, जहां संजय सिंह का बच्चा पढ़ने लग जाए। वो एक स्कूल बना के दिखाएं तो वो नहीं कर रहे हैं। ये पहले ऐसा पानी देना शुरू कर दें कि वास्तव में गरीब आदमी को आरओ ना लगाना पड़े। आप उसको 50 रुपए का गंदा पानी देते हो फ्री में, उसके बदले 15,000 रुपए का उसको आरओ का प्लांट लगाना पड़ रहा है। आप दिल्ली में शुद्ध हवा दे दो, फ्री की हवा मत दो, शुद्ध हवा दो। दिल्ली में आप फ्री का पानी मत दो, शुद्ध पानी दो। पहले ये कर लो, स्कूल अच्छा कर दो, हॉस्पिटल अच्छा कर दो, सड़क पे जो जाम लगता है जाम रोक दो, जो आपके नाले भर जाते हैं नालों को बंद कर दो, जो झुग्गी में लोग रहते हैं उनको मकान दे दो, उससे पैसा बचे तो फ्री का आप दो। आपके पास पैसा है नहीं, डीटीसी का बुरा हाल, 35,000 के आसपास करोड़ का उसमें कर्जा हो गया।
जी।
इसलिए मैं उस पर नहीं जा रहा हूं, मैं तो केवल कह रहा हूं सभी पॉलिटिकल पार्टियां सब पे रोक लगनी चाहिए, क्योंकि भारत की इकोनॉमी बर्बाद हो रही है, भारत की अर्थव्यवस्था खस्ताहाल हो रही है, कर्ज लगातार बढ़ता जा रहा है। सेंटर हो या स्टेट, कर्ज तो सबका बढ़ रहा है ना, सबका बढ़ रहा है तो सबका बढ़ रहा है, उसमें किसी पार्टी क्या कहां से बात आ गई।
अश्विनी जी, आपने एक विशेषज्ञ निकाय जो बनाने की बात कही है, जो एक स्पेशल कमेटी की बात है, उसको लेकर बात कहाँ तक आगे बढ़ी है? उसमें कोर्ट ने भी कहा था।
नहीं, हमने अपनी तरफ से प्रपोज कर दिया है, हमने अपनी तरफ से 7 नाम दे दिए हैं।
जी।
अभी 17 तारीख को जो सुनवाई होगी उस पे सुप्रीम कोर्ट अपना फैसला देगा।
जी।
हमने उसमें जो नाम दिए हैं मैं आपको अभी पढ़ के बता देता हूँ 1 मिनट के अंदर।
हम्म। हम्म।
हमने उसमें बताया है कि, बस 1 मिनट में मैं आपको बता,
जी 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 जी।
हमने 7 नाम दिए हैं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर इसके हेड होने चाहिए, जो कमेटी बने सीईसी। इसके अलावा फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन इसके मेंबर होने चाहिए, आरबीआई के गवर्नर इसके मेंबर होने चाहिए, CAG controller and auditor general इसके मेंबर होने चाहिए, नीति आयोग के सीईओ जो है वो इसके मेंबर होने चाहिए, और national institute of public finance and policy है, एक संस्था है वो भी ऑटोनॉमस है, उसके चेयरमैन इसके मेंबर होने चाहिए, और लॉ कमीशन के जो चेयरमैन है वो उसके मेंबर होने चाहिए। तो हमने 7 ऐसी संस्थाओं को सजेस्ट किया है जो पूरी तरीके इंडिपेंडेंट है, नॉन पॉलिटिकल है, क्योंकि जैसे पॉलिटिकल इशू आएगा तो तू तू मैं मैं शुरू हो जाएगा, जो पॉलिटिकल पार्टियों में भी शुरू हो गया है, वो फिर वो इंडिपेंडेंट माइंड से देश के बारे में नहीं सोचेंगी, वो अपने अपने पार्टियों के हित के बारे में सोचेंगे, अपनी अपनी पॉलिसीज के बारे में सोचेंगे। इसलिए हमने 7 वो
लेकिन अश्विनी जी, जी, आपने लेकिन जो मुहिम छेड़ी है ये freebie culture को एक तरीके से खत्म करने की बात है, आपको लगता है कि कोर्ट इस पर कुछ कड़ा संज्ञान लेगा और क्या कुछ हो सकता है जब 17 को हियरिंग होगी तो?
देखिए, मुझे कोर्ट के ऊपर भरोसा है और कोर्ट के ही ऊपर भरोसा है, भी बता दूं।
पार्लियामेंट पे मुझे नहीं लगता इसके ऊपर कोई डिबेट करेगा। पार्लियामेंट में डिबेट होगी तो हंगामा होगा, कागज फेंके जाएंगे, तू तू मैं मैं हो गया, तू चोर मैं सिपाही हो जाएगा, आरोप प्रत्यारोप होगा और कुछ नहीं। पार्लियामेंट में ही हो ही रहा। पार्लियामेंट में ढंग की कहीं बहस होती है क्या? पार्लियामेंट में इलेक्शन रिफॉर्म पे बहस नहीं होती, पुलिस रिफॉर्म पे बहस नहीं होती, जुडिशियल रिफॉर्म पे बहस नहीं होती, इलेक्शन रिफॉर्म पे बहस नहीं होती। भारत में 5 करोड़ मुकदमों से 5 करोड़ परिवार, और 5 करोड़ परिवार का मतलब 30 करोड़ इंडियन, 30 करोड़ भारतीय टेंशन में है, उस पर कभी पार्लियामेंट में चर्चा नहीं होती। जुडिशियल रिफॉर्म खर्चा कर, जुडिशियल रिफॉर्म पे ज्यादा से ज्यादा 10,000 करोड़ का खर्चा आएगा, उस पर चर्चा नहीं करते। पुलिस रिफॉर्म पे, पुलिस को अच्छा बनाने पे 10,000 करोड़ का खर्चा आएगा, उस पर चर्चा नहीं करते। तो 20,000 करोड़ रुपए अगर खर्च कर दें केंद्र और राज्य मिलके, तो भारत में पुलिस व्यवस्था और न्यायिक व्यवस्था बहुत अच्छी हो जाएगी। उसकी चिंता नहीं है, मुफ्तखोरी की चिंता है। और सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट नीलू जी, भारत का टोटल बजट 70 लाख करोड़ है सेंट्रल स्टेट पर मिला के। इस 70 लाख करोड़ का, ये तो आप भी मानेंगे कि कोई भी जिला, कोई भी थाना, कोई भी तहसील भ्रष्टाचार से मुक्त नहीं है, कोई सरकारी योजना करप्शन फ्री नहीं है। तो सर्वे के अनुसार टोटल जो स्कीम है, जो बजट है, इसका 20% घूसखोरी, कमीशनखोरी, दलाली में चला जाता है। इसका मतलब 70 लाख करोड़ का बजट है तो 70 लाख करोड़ का 20% यानी 14 लाख करोड़ रुपए हर साल भारत में घूसखोरी, कमीशनखोरी, दलाली, कटमनी, तोलाबाजी में जाता है। ये 14 लाख करोड़ बचाने के ऊपर कोई चर्चा नहीं। इसलिए कह रहा हूं घूसखोरी रोकने पे चर्चा नहीं हो रही है, मुफ्तखोरी बढ़ाने के लिए सब परेशान हो रखे हैं कि कैसे करके मुफ्तखोरी पे न रोक न लगने पाए। घूसखोरी रोकने कोई बात नहीं है, मुफ्तखोरी रुकनी नहीं चाहिए, घूसखोरी चलती रहनी चाहिए और मुफ्तखोरी चलती रहनी चाहिए।
जी। <laughs> एक आखिरी सवाल करेंगे अश्विनी जी कि क्या ये एक तरीके से एनक्रोचमेंट अपॉन the territory नहीं होगा? क्योंकि देखिए ये सरकारों का एक टेरिटरी है कि भाई ठीक है, उनको क्या फ्री में देना है क्या नहीं देना है। अब उस पर अगर कोर्ट इस चीज को लेकर टिप्पणी करता है तो फिर एक तरीके से जुडिशरी और लेजिस्लेचर की जो टेरिटरी है उसका एनक्रोचमेंट नहीं है। कई लोग इस बात को लेकर लिख रहे हैं आज सोशल मीडिया पर भी।
नहीं नहीं, बहुत अच्छी बात है। देखिए, भारत में सबसे ऊपर क्या है? भारत। उस भारत को कैसे चलना चाहिए वो है संविधान। तो सब संविधान के दायरे में है, सबकी ये ड्यूटी है भारत अच्छा बने, भारत स्वच्छ भारत बने, सशक्त भारत बने, समृद्ध भारत बने। यही ड्यूटी पार्लियामेंट की है, यही ड्यूटी स्टेट गवर्नमेंट की है, यही ड्यूटी सेंट्रल गवर्नमेंट की है, यही ड्यूटी सुप्रीम कोर्ट की भी है। तो अगर बाकी जो ऑर्गन्स हैं, विधायिका या आपकी कार्यपालिका, वो अगर फेल हो रही है अपने काम में, तो दो इंस्टीट्यूशन बचे, एक बचा न्यायपालिका, दूसरा बचा प्रेस। तो अगर प्रेस भी इस पे डिबेट नहीं करेगा सीरियसनेस के साथ और सुप्रीम कोर्ट इस पे इंटरफेयर नहीं करेगा, तो इस देश को कोई नहीं बचा सकता।
जी।
मैं तो कह रहा हूं, ये मुफ्तखोरी हमने नहीं रोकी तो हमें लंका बनने से कोई रोक नहीं पाएगा, हमें पाकिस्तान बनने से कोई नहीं रोक पाएगा, हमारी अर्थव्यवस्था चरमरा जाएगी, कोई पैसा देने वाला नहीं है।
तो आपको उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट इस freebie culture को खत्म कर सकता है, एटलीस्ट पॉसिबिलिटी दिखती है?
मुझे पूरा भरोसा है। सुप्रीम कोर्ट अभी अगले जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट एक कमेटी बना देगा, जो कमेटी हमने सजेस्ट किया है, सुप्रीम कोर्ट उस पर मोहर लगा देगा और कमेटी एक हफ्ते में, एक महीने में या 2 महीने में अपना जब जवाब दे देगी तो सुप्रीम कोर्ट कोई ऑर्डर पास करेगा, ऐसा हमें पूरा भरोसा है।
Thank you so much Ashwini ji, always a pleasure having you on the program. Thank you sir, thank you.